hello everyone welcome to the alert classes today we are discuss about empirical formula empirical formula जो है उसको हम देखते हैं the formula that show the simplest ratio of atom of various elements present in our compound जो हमारा compound में जितने भी elements सी atom होते हैं उनको simplest ratio निकालना पड़ता है हमको empirical formula find out करने के लिए ठीक है तो हमारा जो यह यह molecular formula देगा है यह benzene यह acetylene है और यह हमारा glucose है और यह water है तो यह जो है इसके molecular formula है तो हमारा empirical formula क्या क्या होंगे benzene है अगर हम इसको simplest करेंगे तो हमारा CH हो जाएगा यह क्योंकि यह जो यह सब्सक्राइब देगे यहां पर 6 से डिवाइड देगे यहां पर 6 से डिवाइड देगे तो यह पर 1 आजाएगा वन अजाएगा तो CH हो जाएगा हमारा संप्लेस्ट रेशियों जो है शी से इसका वो CH हो जाएगा तो यह परिकल फॉर्मॉला जो है बैंजीन का वो CH हो गया और ऐसे तिलीन में भी हम देख लेते हैं तो हम वन वाइट हूसे इसको मल्टिप्लीब्ला है करेंगे लिएंटू से डिवाइट दे देंगे तो हमारा जो फ्रॉर्मॉला हैगा यह भी CH हो जाएगा संप्लाइस चो फॉर्मॉला ंघर हम इसको देख फ्रट्श से Parliamentे कि तो फ्रेंटहों these इस्ज्टाइगे वो आजाएगा C और यहां पर H2O ठीक है यह ग्लुकोस का फॉर्मुला है हमारा और वाटर का से प्लेस्ट जो रेशियो है यह होल नंबर है वो एच्टू ही है वरना फिर फ्रेक्शन में आजाएगा फ्रेक्शन में आजाएगा गराम वन वाइटू से मुल्टिप्लाइगा हमें बाइटू हूजयगा हमें वूल नंबर चाहिए इंपैरिकल फ हमूली में यहां पर एस्टू ही होगा सिंपैरिकल फ्रामुले को मरून फांडर करने कि लिए हमें किया किस्टैब sä Catal वो हम देखते है, step to find empirical formula, तो हमारा जो first step है, वो ये, if given the percentage composition, composition जो आपको percentage में दी गई है, किसी भी question में दी जाती है, जो मैं empirical formula find out करने के लिए दिये जाता है, तो उसको 100 gram मान देंगे, ठीक है, assume हा 100 gram, तो percentage composition को हम लोग क्या मानेंगे, 100 gram, जैसे हमें 100% दी गया है, तो उसको हम 100 gram मान देंगे, ठीक है, percentage को हम gram में convert कर लेंगे, Second step is to convert gram to moles, जो हमें gram दिये गया है, उसको mol में convert करेंगे, mol में कैसे convert करेंगे, जो उसको atomic mass है, करवान है, hydrogen और oxygen दिया होता है, तो carbon के, जो हमको gram दिये गए है, percentage में दिये गई है, value उसको gram में convert कर लेंगे, ठीक है, फिर उसको atomic mass है, जैसे carbon का 12 है, उससे divide दे दे देंगे तो हमको मोल मिल जाएगा hydrogen का oxygen को उसका जो ग्राम इसको 16 से डिवाइड दे देंगे atomic mass 16 होता है oxygen का तो हमको oxygen के मोल मिल जाएंगे तो second step में हमें ये करना है gram से मोल में convert करना है third step हमें दिया गया है divide the moles of each element by the smallest mole fraction जो हमें मोल से जो हमारे आए हैं उसे हम smallest जो हमारे मोल आया हुआ हो को उसे divide करना है जो बड़ा वाला मोल से चोटे वाले मोल से divide करने के बाद हम fourth step की तरफ चलते हैं ठीके तो smallest mole fraction है हमारा उसे divide दे देना है four step क्या कह रहा है हमारा the result from step three should be a whole number if not make it multiplying by a common factor अगर जो हमारे result आया three में अगर वो whole number है simple number है वो हमारा जैसे one two three four तो कोई बात नहीं है formulae में और अगर हमारा नहीं आ रहा तो हम किसी भी simplest number से multiply करके उसे जो common factor है सबको एक ही common factor से common number से multiply करके उसको whole number बना दिंगे ठीक है n is equal to one two three four five यह सब हमारे whole number होते हैं तो empirical formulae के लिए यह four step हमें बताए गए अब हम question में देखती है किस तरह इसे apply करना है तो हमको जो यह question दिये गया है वो यह है एन और गैनिक कंपाउंट contain carbon hydrogen and oxygen it element and analysis give carbon का जो percentage हमें दिया है वो 38.71% hydrogen का हमें दिया है 9.67% oxygen को हमें दिया नहीं है तो हम जो यह oxygen को percentage है carbon and hydrogen का percentage plus करके 100 से minus कर देंगे तो हमारा oxygen का percentage निकला आएगा the empirical formula of the compound would be empirical formula पूचे गया है कि इन compound का क्या क्या होगा percentage composition हमको दे दी गई है तो यहां पर जो यह carbon है इसके percentage दी गई है 38.7% और hydrogen की percent दी गई हमें 9.67% ठीक है और oxygen के जो percentage हम कैसे निकालेंगे इन दौनों को add करके 100 से 100% में से minus कर देंगे minus 38.71 plus 9.67 यह percentage में दी गया है तो हमारा जो answer आएगा वह आएगा 551.62 यह हमारा oxygen का percentage आएगा हम इसको ऐसे भी कर सकते हैं यह जो percentage यह जो परसेंटेज यह जिए इसको डारेक्ट हम 100 ग्राम मानने अब यह हमने 100% मान की किया है यह कॉशन इसको हम 100 ग्राम मालेंगे तो हमारा जो कारवन है हमारा जो कारवन है वो कितने ग्राम है कारवन हमारा 38.71 ग्राम है ठीक है hydrogen कितना है हमारा 9.67 ग्राम एंड ऑक्सीजन हमारे कितना आया 51.62 परसेंटेज को हम ग्राम में चेंज कर रहे हैं 51.62 ग्राम अब जो हमारे सेकिंड स्टेप था की जो आपको ग्राम दिया इसको मूल में चनवर्ट कर लो तो जो यह हमारा का लगन है यह है यह ऐटो जन यह ओक्सीजन इसकर जो ग्राम दे दिया वो 38.7 है और इसका आटमिक मास कितना हैós 12 है का यह अच्छल उन का 9.67 और मास पंच और है और ऑक्सीजन का कितना गिराम है 50 1.62 ग्राम को स्काइड मिल्स जो है वो 16 औक्सीजन ग्रट इसकी जो वैलू आईगी वो आईगी आप केर्कुलेट करके देखिये गा स्की वैलु आईगी 3.23 और हाइड्रोजन की जो वैलु आईगी वो आईगी 9.67 और ऑक्सिजन की आईगी 3.23 अब जो थर्ड पॉइंट था कि जो सबसे स्मॉलेस्ट फ्रेक्शन है इसमें यह दौनों ही स्मॉलेस्ट रेक्शन है क्योंकि दौनों ही सेम है उससे डिवाइट दे देते हम इसको ठीक है थर्ड स्टेप में तो यह हमारा 3.23 आया 3.23 इसका डिवाइट हमने 3.23 से दे दिया और यह हमारा 9.67 इसको डिवाइट हमने दिया 3.23 सेあ है और ये जो हमारा 3.23 इसका में किस से दिया 3.23 से neighborhood से same weight dди same values से 3.23 इसे को भी डिवाइट किन इसको भी इसको भी स्थ मॉलेस्ट था जानों सेमreso sAms C2 am और वह स्मॉल इस्ट होगा तो इसकी जो ट माईगी ॏ उ lugar कि फ़र चीजamb ऑंप कि movie वाप कि यह इस जब आप डिवाइड देंगे तो ऐकि की थी और इस 돌 सबसे वेस्ट कारवन है कि यह 3 और ऑक्सीजन इतना है यह ओक्सीजन ने एक हमारा एंसर होग यह हमारा इंपरिकल फॉर्मूला है यह हमारा अंज़ होगा है यह हमारा empirical formula है, ठीक है, अगर हमारा यह fraction में आता, suppose जैसे यह है, यहां पर लिख देते हैं, 1y2 है, जैसे कारण 1y2 आता, hydrogen 3y2 आता, यह oxygen है, तो हम क्या करते हैं, 2 से multiply कर देते, यहां पर 2 से multiply करेंगे, तो कारण 1 आ जाएगा, और 2 से multiply करेंगे, तो hydrogen 3 आ जाएगा, और oxygen तो हमारा 1 है, ठीक है, अगर हमारा whole number नहीं आ रहा, तो हम multiply कर देते हैं इसको, और same number से multiply करेंगे, इसको भी 2 से multiply किया, तो 2 और 2 डिवाइड होगे, यहां पर 2 और 2 डिवाइड होगे, तो 1 और 3 आ गे हैं, यहां पर 1 3 1, तो यह empirical formula है, मैंने आपको बता दिया है, मतलब रफ पर गये, ताकि आप पसे हैं नहीं question में, ठीक है, तो answer जो हमारा empirical formula है, यह answer जो है CH3O यह हो गया, तो हमने बुरा concept समझ लिए, आज empirical formula का और आप आगे जो question दी गए हैं, वो आप देखिए का करके, आपसे easily solve हो जाएंगे, ओके, thank you.